Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों मैं हूं आरती और आज हम बात करने वाले हैं दो ऐसे स्टेट की जिन्होंने अभी अभी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस निकाला है। तो आज हम दो स्टेट की बात करेंगे, आ, लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे सबसे पहले आंध्र प्रदेश की। दोस्तों doctor N T R university of health science AP Vijayawada से एक नोटिस निकाला गया, urgent notice है 11 जनवरी का। It has come to the notice of the university that certain candidates who were allotted MBBS seats as per their web options in the mop-up round counseling of management quota are not reporting in the allotted college and trying to join in the stray vacancy in other colleges by blocking the seats in the allotted college. Therefore, it is hereby informed to all the candidates allotted seats in the mop-up round counseling of management quota seats that they must join in the allotted college and also informed that they are not eligible for admission against stray vacancies. दोस्तों ये बहुत ही अर्जेंट न्यूज़ है। बहुत से बच्चे क्या कर रहे हैं जिनको मॉपअप राउंड में सीट मिल चुकी है मैनेजमेंट कोटास की, लेकिन उन्होंने रिपोर्टिंग नहीं की है अलॉटेड कॉलेज में, इस चक्कर में कि वो Stray Vacancy काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लें अदर कॉलेजेस में, और उन्होंने अपनी सीट को ब्लॉक कर दिया है जो उनको सीट अलॉट की गई थी। तो उन्हें ये आ, बोला गया है कि जो मॉपअप राउंड की काउंसलिंग से उन्हें जो मैनेजमेंट कोटा की सीट मिली थी वो उनको ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि उनको वो सीट मिल चुकी है। They must join the allotted college and also informed, और जहां वो Stray Vacancy में एडमिशन ले रहे हैं उनको इन्फॉर्म करना चाहिए कि वो इसके एलिजिबल नहीं है। Further it is inform to all the candidates admitted into MBBS course in the affiliated medical college under management quota and competent authority quota seats that no cancellation of seat will be permitted till closure of admissions. जब तक एडमिशन नहीं हो जाता उनको जो है सीट क्लोज करने की जो ब्लॉक कर रहे हैं कोई परमिशन नहीं दी जाती है, उनको वो सीट लेनी ही पड़ेगी। अगर वो सीट ब्लॉक करते हैं तो भी वो Stray Vacancy में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, उसके एलिजिबल नहीं है। तो ये urgent notice है उन बच्चों के लिए जो ऐसा कर रहे हैं। और अगली न्यूज़ है आपकी बांग्लादेश की, सॉरी वेस्ट बंगाल की। वेस्ट बंगाल ने एक अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इंस्टीट्यूट सीट मैट्रिक्स निकाला है, जो वहां पर medical and dental non allotted seats हैं जो अभी तक अलॉट नहीं हुई हैं 11 जनवरी तक, तो आप देख लीजिए। Guru Nanak institute of dental science and research में बीडीएस की प्राइवेट मैनेजमेंट कोटा में 5 सीटें हैं। Haldia institute of dental sciences and research में बीडीएस की प्राइवेट मैनेजमेंट कोटा में 28 सीटें हैं। Jagannath Gupta institute of medical science and hospital में एमबीबीएस की प्राइवेट मैनेजमेंट कोटा की 17 सीटें हैं। IQ city medical college MBBS में प्राइवेट मैनेजमेंट कोटा में 25 सीटें हैं। इसके बाद Shri Ramakrishna institute of medical science and सनका हॉस्पिटल एमबीबीएस में आठ सीटें हैं। गौर, Gauri Devi institute of medical science and hospital में सिक्सटी वन सीट्स हैं। तो दोस्तों ये आपका इंस्टीट्यूट वाइज जो है टोटल सीट्स निकाला गया है, कैटेगरी वाइज इसको देख लीजिए और इस सीट मैट्रिक्स के हिसाब से ही अगली काउंसलिंग होगी, क्योंकि ये जो सीट मैट्रिक्स है ये medical and dental non allotted seats हैं जो अभी अलॉट नहीं हुई हैं। तो इन सीटों के लिए दूसरी जो काउंसलिंग वैकेंसी निकाली जाएगी, एक लिस्ट निकाली जाएगी, आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा सेकेंड राउंड mop up round के लिए, या फिर उसको Stray Vacancy राउंड कह लें, तो ये सीट मैट्रिक्स उससे भरा जाएगा। तो ये नोटिस थी सीट मैट्रिक्स की। तो ये दोनों नोटिस दोनों स्टेट की थी। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। मैं आपको हर स्टेट से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट देती रहूंगी। Thank you.